श्रीनाज्जी गुरुजी कॉलकादेश, माभगवती कॉलकादेश, श्राची वाले भहरबाबा को अलगादेश, आप सभी को आदेश आदेश, गाइत्री का मंतर जाप कैसे करे, बहुत सारे कमेंट्स में आया था कि गाइत्री जाप विधी बताया जाए, मैंने हमेशा से बोला है कि ग्रिहस्त को चाहे वो सादक हो या फिर एक ऐसे पूजा कर करने वाला जिसको देवद्रिष्टी चाहिए, जिनको चाहिए कि उनका घर धन धाने से परिपून रहे, उनके लिए दो चीज़ बहुत अन्यवारे है, पहला चीज़ है सूरी को अरग देना, सूरी को सुभा में जल देना और दूसरा होता है गाइत्री मंत्र का जाप करन मजदार बात यह है कि जिब तक आप गाइत्री मंत्र का जाप नहीं करते हैं तब तक आप सूरी का अरग है वो भी acceptable नहीं होता है, क्योंकि गाइत्री के सामने जो जल रखते है、 वही सूरी को अरग में दिया जाता है, या फिर गाइत्री मंत्र पड़के जो जल आप देते यह गाहित्री भगवती की एक तस्वीर चाहे तो वह तस्वीर हो या मूर्ती हो लेकिन अनिवारी यह होता है कि उसमें गाहित्री मंत्र लिखाओ दूसरा गाइतरी मंत्र के शुरुवात में आप क्या करते हो आप जो भी पंसुकार है जिस तरीके से पूजा किया जाता है वो सब पूजा की सामगरी रखो जो पुश्प है उसके बाद मिस्टान है उसके बाद धूप है दीप है ठीक है जो भी पूजा की सामगरी है वो भगवती गायत्री का आवाहन करेंगे इसमें ये ध्यान में रखना है कि जब आप दीपक जलाए तो आपका भाव यह होना चाहिए कि इस दीपक को जलते ही भगवती का आवाहन करते ही भगवती गायत्री आ करके वहां बैठे या देवी मा भगवती का कोई भी रूप आ करक तो मा भगवती देवी गाइतरी या मा भगवती का कोई भी रूप आ करके आपकी पूज़ा जरूर सुने का तो आपने आवाहन कर लिया उनको धी, धूप, दीव, नवेद जो भी है वो चढ़ा दीजिए ठीक है उसके आपके स्क्रीन पर पहला साप विमोचन मंतर आ रहा है, ठीक है? हाँ, लेकिन साप विमोचन के बारे में जानने से पहले ये जान ले कि गाइतरी शापित हुई क्यों? जैसे की बाकी सारे मंतरों को महादेव ने किलित कर रखा है, गाइतरी मंतरे का ऐसा मंतरे जो महादेव जी दौरा किलित नहीं हुआ था पहली बार जो गायत्री मंत्र किलित हुआ था वो सावित्री के द्वार हुआ था सावित्री मा जो है वो मा गायत्री की बहन है और ब्रह्मा जी की पहली पत्नी उनको कहा जाता है दूसरी पत्नी गायत्री है तो एक बार एक यग यो होने वाला था उसमें सावित्री जी को ब जैसे ही गायत्री को शक्ति विहिन होने का श्राप मिला देवताओं में और पूरे ब्रह्मान में खलबली मज गई कि गायत्री अगर शक्ति विहिन हो जाएगी तो पूरा ब्रह्मान की जो शक्ति है वो छिन हो जाएगी तो फिर सावित्री जी मान गई और उन्होंने एक मंत है तो पहला साब विमोचन है उसमें ब्रह्म रिशी है गाहितरी छंध है वरुन देवता खिलें इस मंत्र को पढ़ने से नांशा मेश हो जाता है तो मंत्र जो है मैं मंत्र पढ़के नहीं बताउगा गाहितetiा को भी मंत्र पढ़ना बिना मतलब गुरु और शुषि के बीच में ही गायत्री मंत्र बोला और पढ़ा जा सकता है अच्छा एक विश्य और समझ लीजिए कि अगर आपके पास गुरु नहीं है तब भी आप साफ विमोचन करके गायत्री मंत्र का पाठ कर सकते हैं ठीक है और गुरु है तो अनिवारे नहीं है कि आप साफ विमोचन करें लेकिन साफ विमोचन करना अच्छा रहता है ठीक है तो इसके बाद अभी जो आपके स्क्रीन पर मंत्र आ रहा है वो मंत्र है जिसमें कि यह बताया जाता है कि हे गायत्री जिसको ब्रह्मणाम कहते हैं धीर पुरुष करन में आपको उसी रूप में देखते हैं आप ब्रह्म श्राप से मुक्त हो जाओ ठीक है तो यह पहला साफ विमोचन हो जाता है इसके बाद दूसरा साफ विमोचन होता है गायत्री का एक बार क्या होगा कि ब्रह्मा जी वशिष्ट जी और विश्वामित्र जी में कॉम् पायत्री जी ने ये होने नहीं दिया इससे तीनों कुफित हो गया और फिर तीनों ने श्राप दिया तो एक तो ब्रह्म अका साफ विमोचन मंत्र जो है वह तो मैंने बता दिया उसके बाद है वंही अनुष्प चंद है विशिष्ट दीवता है ठीक है यह मंत्र अभी शिव हूँ मैं शिव की जोती विश्णू हूँ मैं विश्णू की जोती शिव हूँ हे गायत्री आप वसिष्ट के साफ से विमुक्त हो जाओ ठीक है यह दूसरे साफ विमोचन होता है तीसरे साफ विमोचन जो तीसरे कॉम्पिटीटर थे उसमें और वो कौन थे वो थे विश्वामित्र रिशी इन्हों ने तो पता नहीं कितने मंत्र को किलित कर रखा है तो इसमें विश्वामित्र रिशी है अनुष्टुप छंद है और आध्या देवता आध्या देवता मतला माध्या जहां से चब शुरू ह हुआ जिसे गायत्री को भी वही मंत्र है तो इस मंत्र में इसका जो मंत्र है उसमें क्या है कि हे देवी हे महादेवी हे ज्ञान रूपे हे संध्या रूपे हे सरसती हे जरा रहित हे मरन रहित आपको नमश्कार है आप विश्वामित्र के साप से मुक्त हो ठीक है जब आपने साप विमोचन कर लिया ठीक उसके बाद भगवती गायत्री की तस्वीर के सामने आप गायत्री मंत्र पढ़ेंगे तीन माला ठीक है गायत्री मंत्र कम से कम तीन माला पढ़ना चाहिए एक माला गायत्री मंत्र नहीं पढ़ना चाहिए तीन माला पढ़ें एक गुरु को जाता टो एक किसी पाउच में रखेब करिये गाईत्री मंत्र का जाब स्पीड में नहीं करते हैं सब्सक्राइब analytic करते हैं तीन माला आपने गाईत्री मंत्र का जाब कर लिया उसके बाद अब स्क्रीन मैं आपको दिखा रहा हूं 24 मुद्राएं, बिना इन 24 मुद्राओं को भगवती देवी गाहितरी के सामने दिखाए, इस पूरे गाहितरी विधान का कोई मतलब नहीं रहता और कोई भी फल नहीं प्राप्त होता है, तो ये 24 मुद्रा आपको भगवती के सामने दिखाना है, ध्यान रहे, जब ये 24 मुद मुद्रा दिखाते हैं यह मुद्रा बहुत सीक्रेट मुद्रा होता है भगवती और चेलो के बीच मतलब जो भी पार्ट कर रहा है जो साधा के उसके बीच में तो चाहे तो जिस समय आप यह दिखा रहे हैं मुद्रा उसमें कमरे से सब को निकाल दीजिए या फिर एक परदा रखे और मतलब जो आप यह मुद्रा दिखाए तो कोई भी यह मुद्रा देख नहीं पाए इतना हो गया इसके बाद क्या करना है अगले स्टेप में आजमनी लीजिए ठीक है उसमें जल लीजिए और तीन बार जो दीपक है उसके चार मंत्र करने के बाद जो आपका जो माला है उसको देवी के चर्ण में रखके उसके अपने सर से टिक आगे रखके ठीक है उसके बाद दीपक के चारो तरफ जल घुमाए और यह विसरजन मंत्र है इस विसरजन मंत्र को आप पढ़एंगे भगवती के सामने ठीक है इतना कर के लिया उसके याद वो जल को उठाइये और जल को आप सूरिय दे़ता को को दे दिए सूरिय देवता के कि मंत्रें उसमें से कोई भी मंत्रा पर्योंक करके उसको सूरिय देवता को अर्पित कर सकते हैं यह स्वीड और सिंपल गायत्री का जाब करने जाब complete करने के बाद वह कलश उठा करके जाके सुरु भगवान को आप जल दीजे शुरु भगवान के जिस भी मंत्र से आप जल देना चाहते हैं ठीक आज के लिए इतना ही मैंने एक basic कूर्स शुरू किया है क्योंकि आप लोगों को जो बेसिक मंत्र हैं साबर मंत्र वो नहीं आते हैं जैसे कि आसन दिशाव और यह सब आना चाहिए तो अगर उससे आप जूड़ना चाहते हैं तो आप मेरे वाट्सप पे संपर कीजिए यह पेट लूप है फ्री नहीं है इसक को मेरा प्रोफाइल मिलेगा मुझसे कॉल करके आप उसमें बात कर सकते हैं आजकल थोड़ा अडवांस हो गया हूं मेरा एक वेबसाइट है अगोर्तंतरहस्य.xyz उसमें आप मुझसे अपाइंट्मेंट भी ले सकते हैं आज के लिए इतना ही आप सभी को आदेश आदेश करका देख